नमस्कार किसान भाईयो, स्वागत है आपका क्रिसी ग्यान सुभम चैनल में तो किसान भाईयो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पौधे में लीफ माइनर डिजिज लग चुका है या रोग लग चुका है और उसमें पीले कलर के पत्ती में केड़े दिखते होंगे और लकीर बन जाता होगा तो उसका कंट्रोल आप कैसे करें उसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं तो किसान भायो यह है कोहडे का प्लांट कोहडे के प्लांट में अगर आप देख रहेंगे तो यह लकीर देख रहे हैं यह लकीर है जो की leaf minor disease की वज़े सुगा है इसमें एक प्रकार का insect होता है जिसके grub होते हैं वो क्या करते हैं पत्ति के टीसूस को अंदर ही अंदर खाते खाते पूरे पत्ति को बरबाद कर देते हैं अब कैसे बरबाद करते हैं चलिए हम आपको दिखा देते हैं सो किसान भायो यहाँ पे देख रहा है यहाँ पे आपको एक पत्ति दिखा दे रहा है तो कितान भायों यहाँ पर ये पत्टी देखिए इसमें आपको हरापन कहीं देखिएगा इने अब जब पत्टी में हरापन ही नहीं रहेगा तो पत्ती के वज़ा से पोधे को भोजन नहीं मिल पाएगा और पूरी तरख से खराब हो जाएगा देख रहा है यहाँ पे leaf miner तो अब बात आता है कि इसका control हम कैसे करें क्योंकि बहुत सारे question हमारे YouTube channel पे आ रहे थे कि इसका control कैसे करें तो चले आपको बता देते हैं इसका control आप कैसे कर सकते हैं तो किसान भायों अगर आपको leaf miner disease को control करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा एक सीजिंटा कमपणी का आता है अलीका इंसेक्टी साइट इसका कारे क्या होता है किसान भायों जब पत्ती पे आपी स्प्रे कर देंगे तो उसके बाद क्या होगा कि कीट जब उसे खाने की कोसिस करेगा तो खाने की जैसे ही कोसिस करेगा उसके बाद वो मर जाएगा क्योंकि ये एक systematic poison है उसके सरीर के अंदर जाते ही उसके nervous system बलाक हो जाएगे वो रासानी से मर जाएगा अब बात कर लेते हैं कि जो हम से मल डालेंगे तो बहुत हद तक कंट्रोल होगा इसलिए आप सभी सिजिंटा कंपनी का अलीका insecticide यूज करिए बहुत हद तक कंट्रोल होगा थोड़ा महंगा आएगा दबाई लेकिन आपके पोधे को पूरी तरह से कंट्रोल करेगा और leaf minor digits 100% कंट्रोल हो जाएगा तो बस किसान वाई हो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स करके जरू बताईगा और चैनल पे हैं तो जरू सब्सक्राइब करिएगा धन्यवाद